तो इस वीडियों नों बात करेंगे वह जो निके गुड़ में हमें जो है दो बात करना जिसमें बहुत तो इस वीडियों में बात करें तो सब्सक्राइब जो टॉपिक है वह आपका अक्सिकारक और अप्चाय गुड़ यानि डिदूसिंग और ऑक्सिटाइजिंग प्रापर्टी बहुत ही इंपॉड़ेंट है यहां से मैक्सिमुल कोईशन्स आपका किसी कंपोडिशन में या फिर कर सकते हैं आपके बोड़ की जाम में आता है तो उसको भी बहुत ही डिटेल में बात करेंगे ठीक है तो चलें पहले हम बात करते हैं आप भौतिक गुड़ के बारे में तो यहां पर हेडिंड डाल देंगे वह जोन के गुड़ यानि प्रापर्टी जाप अब फश्ट है आपका भौतिक गुड़ में फिचकल ठीक है और उसके दूसरा है आपको कर थरॊंट एब नीला में बदर बदार आगे तो चोहरण यहां पर रसकते हैं और हो जust आफ वहरा नीला ठोस में परिवर्टित हो जाता है लेकिन अगर बात करें तो यहां पर क्या है तो टंपरेचर को बहुत ज्यादा कम करना पड़ता है जिसके लिए बहुत जादे हो जाता है और जाता है तो जानते हैं इस का कार्य करता है क्या करता है क्या करता है यह वाला भी याद रखेंगे अब यह जो है प्रति चुम्बकी होता है जैसा कि हमने आक्सीजन के बारे में बात किया था तो जो है गया है वह इसके उसके पाई एक्सीजन को है यह जो होता यह ना उगमित हो जाते हैं और दोनों यह जैंनि इसमें जो लेक्टान होते हैं युगमित होते हैं युगमित होते हैं यह बहुत ही इंपॉंड़ंट है और यह क्या होता है यह लगवग भारी हो एक दस्माणों छे गुना भारी होता है यहां पर आक्सिजन एक प्रवाड़ क्या है तो हम कह सकते हैं जिसकी वज़से हम कहेंगे यह लभग भारी होता है उसके बाद कह रहेंगे कि वह जो होता है यह कैसा हो जो होता है यह बहुत कम घुलता है पर अगर बात करें कि तारपीन का पार तेल हो गया सब्सक्राइब जो सुध्ध वस्था में Su T walking St Community में क्या होता है अब बात दो चीजें होती है कि एक ना में अगर हम और देखाना ज़्यात घुलता है तो ज़्यादा गूरत जालता होती है आप बात करते हैं यह तो था इसका भौती गुड़ तो बिसेश तो है नहीं इसमें इसको आप देख सकते हैं एक बार पढ़ेंगे तो समझ में आ आप परत्य चुम्बकी यह होता है क्यों क्योंकि सभी लक्टान के से युगमित होते हैं अगला बात करते हैं आप रसायनी कुर यानी वी जो हैं डालें डालेंगे आप प्रापाटी जा वह जों जिसमें आप पहला दिन देखेंगे ताप अफगटन क्या है ताप अगर और को आप क्या करते हो लगवग 200 डिगरी से पर गरम करते हैं तो धीरे-धीरे क्या होता है तो तूट जाता है यह तो अगर करते हैं तो यहां पर लिख लेंगे कि वह जोन को अगर हम क्या करते हैं थंडा करते हैं तो यह अगर अगर तीन सु डिगरी से से करेंगे तो यह पूरता होगा लेकिन अगर आप जो करेंगे तो धीरी धीरी आपकटित होगा लेकिन अगर आप में अगर तो यहां पर यह आपका प्लेटिनम कि अगर उपस्थी में क्या करते हैं तो भी ओजोन जो होता है वह अक्सिजन में अब घटित हो जाता है अम बात करते हैं अगले जो है जो कि सबसे important है या तो बनाने की बिदियां या तो उसके आकसिकारक गुड़ी सबसे important topic हैं तो उसके बारे में बात करते हैं इसको आप ध्यान से लिखेगा और आप कापी और पर उठा लीजिए और जाद साथ साथ जैसे जैसे मैं बता रहा हूं नोट करते जाएंगे तो आपको बहुत ही लाब मिलेगा तो बीडियो देखने से कुछ होने तो इसके हम दो कारण लिख सकते हैं कि वह होता है वह क्या होता रुष्ट तो नवजात आक्सिजन देता है और यह दूसरा तरीका है क्या करता है यहाँपर से नीची की ओर जाने पर क्या होता है नियुसाइब क्या होता है युद्धूत्र साने के सेड़ी में बड़ता है डिक है क्यों क्योंकि आप और यहां पर किया करेगा तो यह जो आक्सिजन निकलता है और यह बना लेगा और वो परिवर्थित हो जाएगा इस समय जो उसका माना के प्चेन विवो का मान आता है वो तूपाइंट जीरो सेवन बोल्ट होता है तो अगर इसको लिख पाएंगे के लिए थोड़ा अच्छा है लेकिन अगर नहीं आ रहा है इतना अट्रहणा को दियान में रखना है कि वो जो होता है वह यहां से कहानी चार्ट होगी यहां से क्या है कि यहां पर जो जो है यह से से अगर करा रहें वह जून को तो च्वाय को और याइक करा रहें तो में तो यहां पर देखते हैं कि ओठी जो होता है अभी कहा गया कि यह किसमें नवजात आक्सिजन देता ने पी लेता है अब यो रोता है अगर आप कर लागर कर देते हैं और और यहां पर 해め होगा याव होगा को चील कर रहा है रहा है कि यह स्येयल तू में क्या कर रहा है थीच है तो इसको अगर देखेंगे तो नोजात नौशाब तो यहां पर लिखना है और यहां पर क्या है तो हम तो यहां पर बनाते हैं तो यहां पर क्या होगा और यहां पर सील बचेगा तो के रूब में परिवर्चित हो जाएगा यहां तो आप डायट से याद रखेंगे वह जो होता है वह क्या करता है क्या क्या हो रही देखिए एक्सीक्रक बढ़ रही है तो जब आक्सीडेसन नमबर इंक्रीस करता है तो हम कहते हैं क्या आक्सीडेसन हो रहा है यह हो गया तो हम कह सकते हैं वह किया करेंगा यह सील को यहां जानते हाइड्रोजन और आक्समाइब के साथ क्या है बहुत ज्यादा करते हैं यारी है तो यह क्या करेगा और अक्सिजन दो है दो गया दो गया आक्सेन क्य आपका वो 3 और प्लस क्या वच्छा च्छी यच्छ बिजयार हो गया और श्तु यह दो ऑगया और विए ग्यारवा में करें गगा इसी दूसरा वगे इसको आप दोशे लें गोटो में होने सेंट अक्सिजन में यह जाए इस시다 hmm यह जद्य होगा है और यूद्य है आउडीन दो गया अक्सिजन charging हो गया तो आपका ऊथरी हो हुगा और पलस होगा है यहां परहन हम कर सकते हैं यह important है यह आता है क्या होता है जब हाहीड को क्या करता है और चाहरी एफ सी कर देता है तो यह हो गया हमारा पहला यानि वो जो जो है यह CL को CL2 में HBR को BR2 में और HI को I2 में क्या करेगा आक्सी किरित कर दिया तो यह हमने reaction देख लिया ठीक है तो अगर यह आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो जाद़ जादे देखें तो आप उसको आप देख सकते हैं कलिर वा और यहां पर बात करते हैं दूसरा पॉइंट जो है ठीक है कि जो जोन है वो जोन ठीक है हाइड्रोजन सलफाइड को हाइड्रोजन सलफाइड को सलफर में आक्सिक्रित कर देता है क्या करेगा आक्सिक्रित कर देता है अब इसके reaction को कैसे लिखेंगे यह देखिए अगर देखेंगे कि वह जो है वह जानते हैं किसमें वतलेगा तो कहेंगे वह टो में और क्या देगा अब यहां दिके hydrogen sulfide है तो वस्त कि निखो गए है यही नेशंट होगा जो जुडेगा तो Satan को लिखेंघे हैं अब यहां पर नोजात और ऑशघंसे कैंसिल हो जाएगा तो तो यह वो जाएगा आपका वो तरी और प्लस क्या प्लस क्या सब्सक्राइब को सल्पर में आक्सी पर दिया यह एक वाला है और यह सल्पाइड वाला है अगला तीसरा अगर देखेंगे तो हम एक कह सकते हैं कि ओजोन ऑजोनędzieल जिंक सल मढ़ाइड हो तब कर सकते हैं का पर सलफाइड कर सकते हैं कि लेट सलफाइड को इस्तित CT संगत को संगत zum संगत कर देता है क्या कर देता है लिखने में थोड़ा सा टाइम लगता है इसलिए जो है मैं कोसिस करता हूं कि उसे लिखा हुआ हो तो आपका थोड़ा बच जाएगा अब यहां पर जो है जैसे माल यह आपने जिंक सलफाइड है ठीक है अब वो जो उनके साथ रियक्शन कर रहे हो तो उनकिया करेंगा भाई पहले रहे हैं किसमें टूटेंगा और प्लस नेंसेंट आकसीजिए बहुतए जादा रियक्टिव कि रीएक्टिव में लिए अगर देखा जाए तो जिंक जो में आपको किनसा लगने वाला है है चार तो यहां पर चार ले रहे हैं तो यहांपर कितना ह läuft oxygen एक ओजोन कितना से रहा है इसका मज़तल प्रिशलिए क्या होगा इसलिपेट में यह 4 निकला और यह 4 आप सल्फर से जुड़ा क्या बन गया जयेद ऑक फोर भार जो लोगा अब आ से डिकर लुइस को जोल लीजिए कौईसे यह बचार के सा गया है यहां एकर Kempen आप यह तो तीनों और लिखेंगे कि वह जो जो है जिंक को क्या करेगा जिंक करेगा जिंक सल्फ़ट में क्या करेगा कर देगा किसमें जिंक सलफइट में क्लियर हुआ यह ध्यान में रखेंगे अब इसी टाइप से अगर देखा जाए तो आप यहां पर जिंक पर आप लेट ले सकते हो कि लेट अगर हम सलफइड ले लेते हैं यानि P B S ले लेते हैं और उसे हम उजून के साथ reaction कराते हैं वो जो उनके साथ reaction कराते हैं तो क्या है जैसे जडियन यस है वो क्या बना लिया जडियन एसो फूर तो ऐसे लिश सकते हो आप जडियन एसो फूर और प्लस क्या जाएगा वो टू बदल जाएगा तो जैसे यहां पर चार है यहां भी वैसे क्या करेंगे च आपका म τις मुगत हो जाएगा कि हमने क्या कर लिया कि इनको क्या करें को छीय। कर दे रहा तो यह हमने देख लिया अब बात करते हैं कुछ और हो जाएगा और लिखना है कि जैसे माली आपका question इसमें आ जाएगा पूछेगा कि क्या होता है जब क्या होता है जब वो जोन को zinc sulfide के साथ क्रिया कराया जाता है ठीक है तो zinc sulfide होगा तो zinc sulfide में क्या जाएगा आक्सी क्रित हो जाएगा अगला point है आपका साथ 14 है तो जो भी होगा आप पॉइंट लिख लेंगे 14 में क्या है कि अगर वो जोन जो है वो जोन चारिये वो जोन चारिये potassium iodide को को potassium iodate में क्या कर देता है आक्सी क्रित कर देता है क्या कर देता है आक्सी क्रित कर देता है कैसे समझेंगे अब देखे यहां पर आपका O3 है किसमे मतलेगा तो कहेंगे O2 में और प्लस क्या जाएगा नेसेंट आक्सीजन क्लियर अब potassium iodide है क्या है आपका potassium iodide है तो potassium iodide क्या होगा के आई होगा अब यह नेसेंट आक्सीजन के साथ किरिया करेगा और एक किसमे मतल जाएगा तो कहेंगे के आई वो में किलयर अब यहां देख रहे हो पोड़ीसी को बोलते है आउड़ी आजयां मी देख रहे हैं oxygen कितना लग गया Donc यहां पर तीन से गुड़ा देंगे तो यहां oxygen भी कितना निकलना चाहिए तीन तो पूरे रियक्षिन में क्या कर दो तीन से गुड़ा कर दो अब जोड़ लिजे तो तीकि नेसेंट आक्सिजन तीन यहां निकला था और यहां खतम हो गया जोड़ेंगे तो क्या जागा तू यहां पर कैया है और वह जो potassium iodate potassium iodate लेकिन अगर कह रहा है और एक्सेस में अगर एक्सेस करा देते हैं के आई और प्लस अगर हम माले एक्सेस में वह जोड़ेंगे तो हम कहेंगे यहां पर इससे कह सकते हैं कि आपको potassium iodate का निर्माड हो जाएगा तो potassium iodate का निर्माड यह कर सकता है लेकिन ध्यान में रखेंगे ज्यादा तर आपको यहीं लिखना है क्योंकि कोईशन जो आता है वह अधिक्ता में नहीं आता है यह पूछा जाता है कि क्या होता है जब potassium के बिलेन में क्या करते हैं oxygen और जोन गैस प्रवाहित करते हैं तो किसमें बदल जाएगा तीक है अब यहां पर हो गया लेकिन यह कैसा माद्यम होना चाहिए अब यहां पर देखें तो अगला पॉइंट है अगर लिखेंगे तो ओजोन जो है क्या है ओजोन ओजोन जो है अगर देखें तो sodium nitrate को यह ने टू sodium nitrite कहेंगे क्या वोलेंगे sodium nitrite को कि sodium nitrate में में आक्सिक कर देता है आक्सिक कर देता है अब यह कैसे लिखेंगे रिक्षन को तो बहुत ही सिंपल दरीका देल क케 करना क्या है वो जो न है क्या बदलेग और नोजात आक्सिजन देगा अब यही और अ. Wonderful संथा धियान में रुखेंगे कि यहां पने तो इसको बहलते हैं नाइट्राइड क्या बहलते है नाइट्रायड और यह नाईट्राइड नो टू पर एक माइनस होता है तो इसको क्या बोलते हैं नाइट्राइट बोलते हैं और यह नो थिरी पर अगर एक माइनस आ के यहां पर क्या जाएगा लेट वाले को लेट में पूरा ले लेंगे रट वाले को रैट में ले तो आप देखते तीन और यह तो इस लश्ट वाले को लिकर के काम चला सकते हो अब इसी टाज से अगर आम माल którą है जि б overlapping विया भी थे तो अगर इस सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर हमने देख लिया तो अगर आपको वीडियो पुसंद आता है तो यहां पर हमने देख लिया वोजोन के आक्सी कार गुड़ अब अगला जो भी पॉइंट होगा साथ 6 नॉमबर पॉइंट है तो उसको लिख लेंगे अब कहारा कि अगर हम नम नम वोजोन जो लिखेंगे वोजोन वोजोन नम आयोडीन को टीक है किसमें आयोडिक अमलों में आखसी कर देता है आखसी कर देता है बेरी-बेरी इंपॉर्डेट है कर देता है यह आपका सच से इंपॉर्डेंट टापिक है कि यहां देखेंगे तो थीप्गी क्या करता है वहई नम में किया करता है अक्सी क्रिट कर देता अगर देखेंगे तो हम यह कीच्छी सकते हैं कि हो जोन है और थीरी है यह क्या करेगा और mãe- 거예요 थेगा- गर पर यहां पर कर लेंगे तो देखे यहां पर कितना है तो तीन हो जाएगा इसका मुलब दो नेसेंट लगेगा तो दो लगेगा तो इसका मूलब पूरी रिक्षन में क्या करना पड़ेगा हमें दो से गुड़ा करना पड़ेगा अब जो लोग सिंपल सी बात है अब यही जो आक्सीजन कितना निकला था दो और यह दो से कैंसिल हो गया खतम हो गया तो बचा किया आपका ङुदो किया बोलेंगे हम आयो डिक लियुद। तो यह होगा आपका आक्शीकारखुड तो इसी प्रकार से बहुत है आप आक्शीकारखुल सकते हैं अब बात करilateral हम J तो इसके अप मेंaten जोन है वह होता है यह होता है या कुछ नहीं होता कि यह इसन में से कोई नहीं ऐसा कोई अब्जयक्टिव सब्सक्क्राइब करेगा और अब करेगा अब करेगा जब आप कोई पराकसाइड के साथ करा ओगे तो होता वह क्या करता है तो जैसे माल्य यहां पर हाइटो है तो यहां पर ली सकते हैं अब उसके बाद जो है वो जो कुछ रासानिव कर अब जाय गुडर पर रसित करता है जैसे है यहां पर क्या करता है क्या कर देगा अब यहां पर क्यों आक्सिजन निकलेगा तो जिसका आक्सिजन निकलता है उसका कहेंगे कि अप्चैन हो रहा है तो यह अप्चैक है इसलिए इसका क्या करेगा अप्चैन करेगा या इसको करके हम्स क्जा करते हैं वो जो होता है वह सोडियम पर अर्ट को क्या करेगा सोडियम हडर और में क्या करेगा तो इसके कुछ क्या थे अपचाय गुणतर अगला देखेंगे तो मतलल होता है बिदिन पॉडर करता है बिद्द यानि कहसकते हैं मुर्टा अबचरечение इंधीं न髓ं कि फाल्टपव अब ये-डाय थैट है यह क्या होता है उ order ये क्या करता है तो कहेंसी तो नौ जात आकसिजञ्ण करेगा क्लियर तो यह gotten उसको क्या करेगा यही निटन कशिक्रिट कर देगा और इससे ये रंग हीन हीन हो जाएगा कैसा हो जाएगा रंग हीन हो जाएगा सब्सक्राइब गुंए लिए ज dil आए इसी को कह सकते हैं विरेंजा गुर्ण मतला होता है रंगोंको उडाने की प्रक्रिया यानि वडाने तो होता क्या है कि वह जो लोता है और देता है चो होता है जो और आरगेनिक में पढ़े होंगे कि वह जो होता है अगला पॉइंट नहीं सकते हैं पांचवा जो है वह जो नाइड का निर्माड करता है यह कहां पर है तो यह आरगेनिक में है क्या आपको बताया गया कि तो करना क्या है इसके बांड को आपको तोड़ देना है इन दोनों आक्सिजन को यहां बीच में ले आना है कहा लाना है इसख्या लिखिए इस ऀनको बीच मिलाए सोरे सिर्ष एस कर दो यह जिए और यहां नहींस्यूर्स और यह वबनाईए यह बहुत है और यहां लगा लिकाशिजन को यहीं है यह कि च्पलत का यहां लगा और आकशिजन terror और ये स्टू के साथ रियक्शन कराते तो इसको बहुते हैं रिडक्टिप के लिए जो गया यह इसका अप्चेन विखंडन होगा जिसकी वज़े से आपको यह ली हैड या किटोन मिलता है तो अगर आपको और आपको आर्गेनिक अगर देखें तो यह साथ किया पर निर्माड करता है अब बात करते हैं इसके कुछ उपयोग की क्या है उपियोग के अगर हम बारे में बात करें तो जोन का उपियोग हम क्या कह लिए सकते हैं तो जोन जो होता है उसका हम उपियोग क्या करते हैं कीट नासक दवाओं के रूप में करते हैं क्रित जल जो होता है यहां बैक्टीरिया जो होते हैं उसमें गरते हैं किल कर देता है था इसलिए पानी को सुध करने के लिए भी अम इसका प्रियोग करते हैं उसके बादा अगर देखें तो यह किटना सफ होगा तो उनासक होता है तो हमिए सकते हैं जो इनकرमण और पटेर होया है निचीत मातरा में क्पलाई प्रवाहित करते हैं और उसके बाद अगर देखें तो उपयोग है वह वाइव को सुध करने में किया जाता है या प्रिरच्छक के रूप में करते हैं यानि खार्द पदार्तों को खराब होने से बचाने के लिए भी इसका परियोग करते हैं तो यह था कंप्लीट वीडियो जो आपके ओजों से रिलीडेड था वो मैंने प्यूरा वीडियो बना दिया है अगर यह वीडियो आपके है या कुछ भी आपको इससे जानकारी मिल रही है तो आप प्लीज सेर करें सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं